In the name of Allah, most gracious, most merciful, my dear students, good morning to all of you. Hope you are well. Subject English, class 6th, topic Moosa Ali's camel, chapter 4, page number 42. प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, इस सबक का पहला हिस्सा कल हमने पढ़ा, यानी कि यहाँ तक। तो आज इसका हम दूसरा हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं। तो कल के हिस्से में हमने क्या पढ़ा प्यारे बच्चों, कि समा का फादर जो पेशे से एक डॉक्टर था, तो उनकी ट्रांसफ़र श्रीनगर से नुब्रा वैली इन लद्दाख में हुई और उसने अपनी डॉटर यानी जो उसकी बेटी थी, उन्होंने अपनी बेटी समा को भी नुब्रा बुलवा लिया। तो दोनों फिर दीक्षित डोलमा के घर पर रहने लगे। तो समा और डोलमा दोनों अच्छी सहेलियां बन गई। यानी जो डोलमा है ये वो घर वाली है कि जिसके घर में बैठते हैं। अब समा की और डोलमा की आपस में दोस्ती लग गई। तो समा ने डोलमा से नुब्रा के बारे में पूछना शुरू किया। तो आप देखते हैं प्यारे बच्चों कि डोलमा और सलमा के समा के दरमियान क्या बातचीत हुई। तो आप देखिएगा, पहले हम यहाँ से शुरू करते हैं। Dolma, do you know that Ladakh is a desert? Sama, oh, you are kidding me. Dolma, no, no, it is true. Ladakh is known not only as a desert, but in fact a cold desert. Sama, it is wonderful. I had heard only about the Sahara in Africa and the Thar in Rajasthan. Oh, it is thrilling to know that right now I am enjoying the magnificence of one of the most beautiful cold desert of the world.
Dolma, one more speciality is the camel in Ladakh. Sama, now you are kidding me again. It is like a bad man carrying a comb or an Eskimo enjoying an ice cream. Dolma, no, no, I am telling you the truth. I will arrange a meeting with Musa Ali on Sunday. तो क्या है होता है प्यारे बच्चों? डोलमा ने कहा do you know that Ladakh is a desert क्या तुम जानती हो कि लद्दाख एक रेगिस्तान है? किसने कहा? डोलमा ने कहा। अब इनके दरमियान जो ये बातचीत शुरू हुई तो डोलमा कहती है, क्या आप जानती हो कि जो लद्दाख है ये एक रेगिस्तान है? Sama, oh you are kidding me, तुम मजाक कर रही हो, तुम मजाक कर रही हो। किसने कहा? ये कहा समा ने। फिर से डोलमा बोली, no no it is true, नहीं नहीं ये सच है। Ladakh is known not only as a desert but in fact a cold desert. Ladakh सिर्फ एक रेगिस्तान नहीं बल्कि एक ठंडे रेगिस्तान की शक्ल में जाना जाता है। अब समा बोली, it is wonderful, ताज्जुब है। I had heard only about the Sahara in Africa and the Thar in Rajasthan. Oh, it is thrilling to know what right now I am enjoying the magnificence of one of the most beautiful cold desert of the world. तो क्या कहा? मैंने तो सिर्फ अफ्रीका के सहारा और राजस्थान के थार रेगिस्तान के बारे में सुना था। ठीक, I had heard only about the Sahara, the Sahara and the Thar in Rajasthan. मैंने सिर्फ इन दो रेगिस्तानों के बारे में सुना था। Oh, it is thrilling to know that right now I am enjoying the magnificence of one of the most beautiful cold desert of the world.
ओह, मैं तो ये जानकर खुश हो रही हूँ। ठीक, मैं तो It is thrilling to know right I am enjoying मैं तो खुश हो रही हूँ कि मैं सबसे खूबसूरत ठंडे रेगिस्तान में से एक की खूबसूरती का लुत्फ़ उठा रही हूँ। ये किसका कहना है? समा का। अब डोलमा बोली One more speciality is the camel in Ladakh. इस जगह लद्दाख की एक और खसूसियत यहाँ के ऊँट हैं। यहाँ के ऊँट हैं। समा क्या कहती है? Now you are kidding me again. अब तुम फिर मेरा मजाक उड़ा रही हो। It is it is like a bald man carrying a comb or an Eskimo enjoying an ice cream. जैसे एक गंजे के पास कंघी और एस्किमो के हाथ में कुल्फी। अब डोलमा बोलने लगी No no I am telling you the truth. नहीं नहीं, मैं सच कह रही हूँ। I will arrange a meeting with Musa Ali on Sunday. मैं तुम्हें अतवार को मूसा अली से मिलाऊंगी। किसने कहा? ये डोलमा ने कहा। तो इस तरह से प्यारे बच्चों, इनके दरमियान ये बातचीत चली लद्दाख के बारे में। तो उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। तो बकिया जो इसका अगला हिस्सा है वो इंशाअल्लाह हम आने वाली क्लास में यानी कल की क्लास में पढ़ेंगे। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।